ज़िंदगी की कठिनाइयों से भाग जाना आसान होता है, ज़िंदगी में हर पहलू इम्तिहान होता है। डरने वालों को नहीं मिलता कुछ ज़िंदगी में, लड़ने वालों के कदमों में जहान होता है। Very most welcome dear friends, स्वागत है आपका मेरे चैनल पे। आज हम लोग पढ़ेंगे एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है। हालांकि इससे क्वेश्चन बहुत कम बनते हैं, लेकिन कुछ जो क्वेश्चन आते हैं इस वीडियो को देखने के बाद आपको जो है इस टॉपिक से किसी भी प्रकार का क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा, कोई भी कंपटीशन एग्जाम हो। तो आप देख पा रहे हैं एक एनिमेशन, ये है शिस्टोसोमा और ये डिसीज काज करता है schistosomiasis. इसको हम bloodfluke के नाम से भी जानते हैं। ये जो आप देख पा रहे हैं इसके बॉडी में ये जो संरचना है ये पतला सा डार्क है, ये है फीमेल, और ये जो चौड़ा वाला है जिसके अंदर ये फीमेल रहती है, ये चौड़ा वाला है मेल। तो आगे देखते हैं इसके बारे में कौन से फाइलम का है ये। पहले इसका डायग्राम देख लेते हैं। ये देखिए, इसके ऊपर साइड है ओरल सकर और ये है इसोफेगस, ये एसिटाबुलम यहाँ पे, और ये वाला जो देख रहे हैं ये है फीमेल बॉडी। इसके अंदर इस तरह से हमेशा ये मेल बॉडी के अंदर रहती है। गायनेकोफोरिक कैनल में हमेशा ये मेल जो है फीमेल को लेकर चलता है, और ये है फीमेल, इसके अंदर ये गायनोफोरिक, गायनेकोफोरिक कैनल में पाई जाती है। Place of fusion of crura, ये वाला पार्ट, इधर है ओवेरी, इधर योक ग्लैंड पाया जाता है, और इधर देखें तो ये इंटेस्टाइन और ये योक ग्लैंड, ठीक है। तो ये देखा हम लोगों ने डायग्राम। अब आगे देखते हैं इसके बारे में। तो ओनली एग्जाम पॉइंट्स लेकर आया हूँ मैं। सिस्टोसोमा के इतना पढ़ लेने के बाद आपको जो है कोई भी क्वेश्चन एग्जाम में नहीं छूटेगा। आप टेंशन फ्री रहिए, बस ध्यान से सुनिए और देखिए। सिस्टोसोमा का इसका कॉमन नेम होता है bloodfluke, ये मैंने बताया अभी, ये आपको याद रखना है। bloodfluke यानी ये कहाँ रहेगा, ब्लड में रहेगा। और इसका जो खोज किया था बिलहार्ज नामक साइंटिस्ट ने किया था eighteen fifty nine, eighteen fifty one में। इसका जो फाइलम है प्लेटीहेलमिन्थिस और क्लास है ट्रीमेटोडा, ये एग्जाम में पूछा जा चुका है और वही चीज़ें मैं यहाँ पे नोट्स के रूप में लाया हूँ। फाइलम क्या है, प्लेटीहेलमिन्थिस, और ट्रीमेटोडा क्लास है इसका। ये डायोसियस होते हैं, मतलब एकलिंगी होते हैं, एकालिंगश्रयी भी बोलते हैं। एकलिंगी यानी मेल और फीमेल अलग-अलग होंगे।
So sexual dimorphism, और ये जो सिस्टोसोमा है सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म शो करते हैं। सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म क्या होता है? इसमें जो मेल और फीमेल होता है दोनों रंग रूप आकार लंबाई चौड़ाई सब में अलग होते हैं, विभिन्नता पाया जाता है। इसी को बोला जाता है सेक्सुअल डायमॉर्फिज्म। उनके आकृति में, रंग में। स्पीसीज की बात करें तो इसके बहुत सारे स्पीसीज होते हैं, लेकिन जो डिसीज फैलाते हैं schistosomiasis वो मुख्य तीन स्पीसीज हैं। सिस्टोसोमा हिमेटोबियम, सिस्टोसोमा जापोनी जापोनिकम और सिस्टोसोमा मानसोनी। एक है सिस्टोसोमा मेकोंगी। तो ये उतना कॉमन नहीं है, ये तीनों कॉमन है, तो इसके बारे में मैं बता रहा हूँ। तो ये जो सिस्टोसोमा हिमेटोबियम है ये रेक्टम को अटैक करता है, गुदा द्वार मलाशय, वहाँ पे निवास करता है ज़्यादातर। और जो सिस्टोसोमा जापोनिकम है और मेकोंगी ये छोटी आंत में निवास करते हैं ह्यूमन बॉडी में, और जो मानसूनी है वो बड़ी आंत में। अभी हम लोग देखेंगे इसके बारे में डायग्राम के रूप में। आगे देखते हैं, ये होते हैं डायजेनेटिक एंडोपैरासाइट। डायजेनेटिक मतलब इनको दो होस्ट बॉडी की ज़रूरत पड़ती है, और एंडोपैरासाइट मतलब ये बॉडी के अंदर रहेंगे। पहला जो होता है ह्यूमन, प्राइमरी होस्ट कौन है? ह्यूमन। और सेकेंडरी होस्ट स्नेल जो कि पाइला के अंतर्गत आता है, और ये एक इंटरमीडिएट होस्ट है या सेकेंडरी होस्ट भी बोल सकते हैं। तो ये चीज़ें आपको याद रखनी है। प्राइमरी होस्ट है ह्यूमन, सेकेंडरी होस्ट है स्नेल या इंटरमीडिएट होस्ट भी बोलते हैं। इसकी लार्वा स्टेज की बात करें, फर्स्ट है मिरासीडियम लार्वा, सेकेंड है स्पोरोसिस्ट लार्वा और थर्ड है सर्केरिया लार्वा। हम लोगों ने इसके पहले जो क्लास देखा था उसमें मैं एक ट्रिक बताया था M S R C M. क्या आपको पता है ये किस चीज़ का लार्वा है और किसका मैंने ट्रिक बताया था? तो इसके पहले हम लोगों ने पढ़ा था लीवर फ्लूक, जिसको फैसियोला हिपेटिका बोलते हैं, है ना। एक हम लोग पढ़े थे मिरासीडियम लार्वा जो इसमें पाया जाता है, और एक स्पोरोसिस्ट लार्वा इसमें भी है, और एक रेडिया लार्वा, इसमें रेडिया लार्वा नहीं है, ये ओनली लीवर फ्लूक में पाया जाता है। इसके अलावा है सर्केरिया लार्वा जो कि इसमें पाया जाता है, और एक है मेटा सर्केरिया लार्वा। तो मेटा सर्केरिया और रेडिया लार्वा इसमें नहीं है। कौन कौन सा है? मिरासीडियम, स्पोरोसिस्ट और सर्केरिया, ये वाला। तो इसमें मिरासीडियम लार्वा एक के अंदर बनता है, ये स्नेल में बनता है, ठीक है। जो मिरासीडियम लार्वा है ये स्नेल के अंदर बनेगा।
मतलब स्नेल को अटैक करता है। स्नेल के लिए इन्फेक्टिव स्टेज है मिरासिडियम लार्वा, और वो जो मिरासिडियम लार्वा है इसके अंदर एक देगा स्नेल के अंदर, और इस जो मिरासिडियम लार्वा है इसके पास एक जोड़ी पेनिट्रेटिंग, पेनिट्रेशन ग्लैंड होता है। अब जो है ये अंदर में जब ये स्नेल इसको पानी में छोड़ेगा तो ये स्पोरोसिस्ट लार्वा में कन्वर्ट होगा, पाइला के डाइजेस्टिव ग्लैंड में बनता है ये, मतलब अपने अंदर बनाएगा इसी को, स्पोरोसिस्ट लार्वा अपने अंदर बनाएगा और इसी को पानी में छोड़ देता है, और ये पानी में जाके क्या बनता है, सर्केरिया लार्वा। ठीक है, सर्केरिया लार्वा, और यही पानी में पाया जाता है। और ये जो दूषित पानी है इसी के द्वारा ये ह्यूमन बॉडी में क्या होगा, पहुंचेगा। ये देखिए ह्यूमन बॉडी में दूषित पानी के द्वारा ये पहुंचता है। आगे देखते हैं ह्यूमन में हिपेटिक पोर्टल सिस्टम, ये क्या करता है, जो सिस्टोसोमा है हिपेटिक पोर्टल सिस्टम और मिसेंट्रिक ब्लड वेसल्स में ये निवास करता है, रहता है। ठीक है, इसीलिए इसको तो bloodfluke कहते हैं, ब्लड में रहता है। मेल हमेशा फीमेल को गायनेकोफोरिक कैनल में लेकर चलता है। मैं बताया शुरू में ये गायनेकोफोरिक कैनल मेल के अंदर होता है और उसमें फीमेल को लेकर हमेशा चलता है। फर्टिलाइजेशन के बाद फीमेल मेल को छोड़कर क्या करता है, स्मॉलर ब्लड वेसल्स में एक देती है। जब फर्टिलाइजेशन की क्रिया होती है इनके बीच तो फीमेल मेल को छोड़कर स्मॉलर ब्लड वेसल्स में चले जाती है और वहाँ अंडे देती है एग, जहाँ से जिसके अंदर कौन रहता है, मिरासीडियम लार्वा। उसके बाद जो डिसीज कॉज करते हैं उसको हम लोग बोलते हैं schistosomiasis या बिलहार्जियसिस कहते हैं। बिलहार्जियसिस जो बिलहार्ज साइंटिस्ट हैं उनके नाम पर इसको डिसीज नाम रख दिया गया, जो इसके खोज करता है। सिम्टम्स देखें तो इसके सिम्टम्स में diarrhoea, anaemia, enlargement of liver, spleen, pain, fever, ये सब चीज़ें हमको देखने को मिलती हैं इसका सिम्टम्स। तो ये कुछ इसके इंपॉर्टेंट पॉइंट्स थे, यहीं से एग्जाम में बनते हैं क्वेश्चन। अब इसको हम देखते हैं लाइफ साइकिल इसका। ये देखिए, जब एग सिस्टोसोमा जब एडल्ट ह्यूमन बॉडी से बाहर आता है, उसके फीसेस के थ्रू या यूरिन के थ्रू बाहर आता है, ठीक है, जो एग है ह्यूमन बॉडी से बाहर आता है, एग ह्यूमन बॉडी में बनेगा। अब इसमें मैंने अभी बताया था इसके जो प्रजाति हैं, देखिए ये जो बी है।
है ना, पीला कलर का एस मानो मानसोनी, और यहाँ पे पीला कलर दिखाया गया है। ये जो बड़ी आंत है, इस बड़ी आंत में ये एस मानसोनी, सिस्टोसोमा मानसोनी क्या करता है, एक अंडे देता है। और ये जो ए है जापोनिसियम और मेकोंगी, ये स्पीसीज कहाँ रहते हैं, ये देखिए ये जो छोटी आंत है जो ब्लू कलर में दिखाया गया है, छोटी आंत में ये अंडे देते हैं। और जो एस हिमेटोबियम है, ये देखिए गुदा द्वार है ना, या ये सॉरी ये ब्लेडर है, यूरिनरी ब्लेडर है, यूरिनरी ब्लेडर में ये अंडे देते हैं और उसके थ्रू ये बाहर आते हैं। जब ये फीसेस और यूरिन के थ्रू बाहर आएंगे और ये किस में बदले जाएंगे, मिरासीडियम लार्वा, मतलब इसमें बाहर आएगा। पहला रिलीज होगा मिरासीडियम लार्वा, इनका हैचिंग होगा। इनके चारों तरफ देखिए, चारों तरफ इस तरह से संरचनाएं हैं बाल के जैसे, जो कि सीलिया है, सीलिया प्रेजेंट होते हैं। और ये क्या करते हैं, इनके पास पेनिट्रेशन ग्लैंड होता है, मैं बताया था एक जोड़ी पेनिट्रेशन ग्लैंड के थ्रू जब ये पानी में रहते हैं तो स्नेल बॉडी के अंदर पेनिट्रेट करके, देखिए मिरासीडियम लार्वा स्नेल टिश्यू में पहुंच जाते हैं पेनिट्रेट करके। स्नेल टिश्यू में जाने के बाद क्या करेंगे, इनके अंदर स्पोरोसिस्ट डेवलप होगा, है ना। स्पोरोसिस्ट के पास, स्पोरोसिस्ट आगे क्या बनाएगा, सर्केरिया, सर्केरिया लार्वा, ठीक है। जब ये पानी के बाहर आएगा तो ये सर्केरिया लार्वा जो कि क्या करता है, तैरता है, इसके पास एक टेल पाया जाता है। हम लोगों ने जो इसके पहले देखा था लीवर फ्लूक, उसमें भी हम लोगों ने देखा कि सर्केरिया लार्वा के पास एक टेल होता है और ये पानी में तैरता रहता है। और यही है ह्यूमन के लिए इन्फेक्टिव स्टेज सर्केरिया। अब जब हम पानी को लेते हैं, कंटामिनेट वाटर को अपने पीने के थ्रू, या फिर जब हम किसी तालाब में नहाते हैं जहाँ पे सिस्टोसोमा का सर्केरिया लार्वा पानी में है, तो हमारे बॉडी को पेनिट्रेट करेगा, ठीक है। पेनिट्रेशन के थ्रू हमारे बॉडी के अंदर जाएगा और ये क्या करेगा, cercaria loss tails during penetration. जब ये ह्यूमन बॉडी को पेनिट्रेट करता है तो अपने पूंछ को खो देता है। अब इस स्थिति में ये एक सिस्टोसोम्यूल, ये आपको एडवांस पॉइंट है और ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, सिस्टोसोम्यूल नाम इसको दे दिया जाता है। ये जब इसके बॉडी के अंदर आता है, जब पूंछ को ये छोड़ देता है तो इसको सिस्टोसोम्यूल नाम देते हैं। और यही ह्यूमन में सर्कुलेशन, ब्लड सर्कुलेशन के थ्रू कहाँ जाएगा, migrate to portal blood in liver and maturation into adult. ये लीवर में जाते हैं और धीरे धीरे एडल्ट में कन्वर्ट हो जाते हैं। और लीवर से ये फिर से ब्लड वेसल्स की सहायता से, ये जो बताया मैं, छोटी आंत, बड़ी आंत और यूरिनरी ब्लेडर, यहाँ पे ये पहुँच जाते हैं और वहाँ पे अंडे देते हैं। और ये अंडे फिशेस के थ्रू, यूरिन के थ्रू बाहर आते हैं। और इस तरह से इनमें फिर से क्या बनेगा, मिरासीडियम लार्वा।
ठीक है, paired adult worm migrate to mesenteric venules of bowels rectum, laying egg that circulate to the liver and shed in stools. जो अगला है venous plexus of bladder eggs shed in urine, मतलब ये इसके थ्रू बाहर आते हैं। जो छोटी आंत और बड़ी आंत से जो बनते हैं एग, वो रेक्टम के थ्रू बाहर आएंगे, और जो वेनस प्लेक्सस ऑफ ब्लैडर में बनेगा वो एग जो है यूरिन के थ्रू बाहर आते हैं। इस तरह से इनमें फिर से ये पानी में क्या करेंगे, स्नेल बॉडी के साथ अपना लाइफ साइकिल पूरा करते हैं और फिर से ये क्या बनाते हैं, मिरासीडियम बनाएगा स्पोरोसिस्ट, स्पोरोसिस्ट बनाएगा सर्केरिया। इस तरह से इनका लाइफ साइकिल चलता रहता है। तो वीडियो कैसे लगा इसके बारे में कमेंट के माध्यम से ज़रूर बताएं। धन्यवाद।